नमस्कार, समाचार इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं भारत कोठियाल। महान सूफी संत कबीर दास की धरती संतकबीरनगर में हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी शहर में मगहर महोत्सव का आयोजन किया जाना है, जिसको लेकर तैयारियां जोरों पर है। लेकिन शासन से अभी तक बजट आवंटित न होने के कारण मगहर महोत्सव पर ग्रहण लगता दिख रहा है। मकर संक्रांति पर एक सप्ताह तक चलने वाले मगहर महोत्सव में लोक कला एवं विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों का मंचन कर लोगों को महान कवि संत कबीर के द्वारा दिए गए संदेशों के माध्यम से जन जागरूकता महोत्सव के समय भारत सहित विभिन्न देशों से कबीर के अनुयायियों का जमावड़ा लगता है। वैसे तो मगहर महोत्सव का आयोजन काफ़ी लंबे समय से होता चला आ रहा है। आपको बता दें, मुख्यमंत्री मुलायम सिंह के समय से प्रदेश सरकार द्वारा मगहर महोत्सव के लिए बजट देने का सिलसिला शुरू हुआ था, जो लगातार जारी था। लेकिन इस वर्ष अभी तक सरकार द्वारा बजट न मिल पाने की स्थिति में मगहर महोत्सव पर ग्रहण लगता नजर आ रहा है। प्रशासन की माने तो महोत्सव के बजट के लिए बातचीत चल रही है। उम्मीद है कि जल्द बजट शासन द्वारा आवंटित हो जाएगा।
मगर महोत्सव का बजट अभी आया नहीं है, लेकिन मेरी बात हुई थी वहाँ पर टूरिज्म डिपार्टमेंट के ट्रेजरी ऑफिसर से, उन्होंने कहा था शीघ्र जारी हो जाएगा। आजकल मैं पता कर लूँगा मैं उसकी क्या स्थिति है, लेकिन उनके आश्वासन पर हमने इसकी तैयारी शुरू
समाधान दिवस।
तीन महीने का बनता है हमारा रोस्टर ना।
करा दी थी। अभी इकतीस तारीख को इसकी वृहद बैठक मगहर में ही हुई थी,
अच्छा, वो थाने वाला।
था।
उसमें कार्यक्रमों के फाइनलाइजेशन पे चर्चा हुई और उसके उपरांत से स्थल पर भी भ्रमण करके कहाँ पे क्या लगेगा, किस प्रकार से उसका ठीक होना है, क्या छोटे मोटे मरम्मत होने, उस पर विचार हुआ था और बारह तारीख से मगर महोत्सव होना चाहिए।
महोत्सव की तैयारी अंतिम चरण में है और बारह जनवरी से महोत्सव का आगाज होने जा रहा है, जो भव्य रूप से मनाया जाएगा, जिसकी तैयारियां लगभग अंतिम दौर पर हैं। मगहर महोत्सव समिति के फाउंडर वेद प्रकाश चौबे का मानना है कि धन की कमी से महोत्सव का उत्साह कम नहीं होगा, क्योंकि स्थानीय लोगों का बेहद सहयोग है।
मगहर महोत्सव को लेकर तैयारी युद्ध स्तर पे हमारी चल रही है। थोड़ा मौसम बरक्स है, मगर लोग बड़ी शिद्दत के साथ अपना काम कर रहे हैं और ईश्वर ने चाहा तो कबीर साहब के नाम पे कार्यक्रम हो रहा है तो उनकी भी कृपा दृष्टि रहेगी, मौसम साफ हो जाएगा और परवान अच्छी तरीके से चढ़ेगा मगहर महोत्सव।
शासन के द्वारा अभी धन आवंटित नहीं हुआ है, महोत्सव ऐसे लग रहा है क्या फीका हो जाएगा?
नहीं, धन कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो आड़े आ जाए। इसके कार्यक्रम सब होने हैं, सब लोग तैयार हैं और हमें कई जगह से आश्वासन भी मिला है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं आए पाए। दूसरे जिलाधिकारी महोदय ये ठान चुके हैं कि पूरी शिद्दत के साथ इसे अच्छे ढंग से किया जाएगा।
मगहर महोत्सव दो हज़ार बीस का शुभारंभ बारह जनवरी से अठारह जनवरी तक चलने वाला हमारा मेला है। पूर्ण रूप से तैयारी हो चुकी है।
अधिकारियों की जो बैठक होती है वो भी हो चुकी है, कहीं भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। और जैसा कि अब तक जो जानकारी हमें मिली है कि जो धन का आवंटन होना है सरकार के द्वारा, जो आता है चालीस लाख रुपया प्रतिवर्ष, इस बार हम लोगों ने डिमांड बढ़ाया है महंगाई को देखते हुए पचास लाख रुपए की, तो हमें उम्मीद है कि दो दिन में पैसा आ जाएगा।
वहीं मगहर महोत्सव के आयोजन को लेकर स्वयंसेवी संस्थानों ने भी आवाज उठाना चालू कर दिया है। स्वयंसेवी संस्थान दिदास सोसाइटीज के अध्यक्ष प्रकाश गौतम का मानना है कि मगहर महोत्सव में किसी भी तरीके के फ्लैक्सी का उपयोग ना किया जाए, क्योंकि ये पर्यावरण के लिए बेहद हानिकारक है, जो पेंटर समाज के लिए बेरोजगारी का सबब भी बन रहा है।
जी, मगहर महोत्सव को लेकर के हमने जिलाधिकारी डी एम साहब को एक ज्ञापन दिया है कि मगहर महोत्सव में इस बार फ्लेक्सी का प्रयोग बिल्कुल ना हो, क्योंकि फ्लेक्सी को बंद करने के लिए सरकार पहले से ही प्रयासरत है और जो भी काम कराया जाए वो पेंटरों के माध्यम से कराया जाए, जिससे लोगों को रोजी रोटी भी मिल सके। और कबीर साहब के मगहर महोत्सव से एक जागरूकता के नाम पे लोगों को एक संदेश जाए कि फ्लेक्सी अब यहाँ बंद हो रही है।
हालांकि मगहर महोत्सव की शोभा बढ़ाने की तैयारी जोरों पर है और लोगों का दावा है कि महोत्सव के लिए जल्द ही शासन से बजट आवंटित होगा, लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि आखिर कब धन आवंटित होगा और महोत्सव की रूपरेखा कैसे तय की जाएगी, ये काफी सोचनीय सवाल है। हालांकि मगहर के करीब चौराहा पर बड़ी संख्या में मकर संक्रांति के अवसर पर कबीरपंथी पहुंचने वाले हैं। इस दौरान महोत्सव का लुत्फ लेंगे, लेकिन महोत्सव कितना उत्सव में रहेगा ये देखने वाली बात होगी। संतकबीरनगर से विनोद कुमार की रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहें Samachar India के साथ, खबर से लेकर असर तक। नमस्कार।